जब अतीक के बेटे असद का एनकाउंटर हो गया तो पूरा लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम रोने लगा, बिलखने लगा, ये सवाल पूछने लगा कि असद पर गोली क्यों चलाई, उसे जिंदा क्यों नहीं पकड़ लिया। सुन लीजिए।
इतना सिस्टम कमजोर क्यों हो जाता है कि पुलिस अपराधी को पकड़ने जाती है और अपराधी को जिंदा नहीं पकड़ पाती है?
उसके ये भी तर्क दिए जाते थे कि अगर वो जिंदा बच गया होता, जिंदा उसे पकड़ लिया गया होता तो बहुत बड़े खुलासे होते। सुनिए ना,
जिंदा पकड़ के लाओगे तो कुछ और लोगों के बारे में पता चलेगा किसके साथ उसके संबंध थे, क्या संबंध थे। अगर वो इनकाउंटर मारा जाएगा तो आपको तो कुछ पता ही नहीं चलेगा।
यानी असद पर पुलिस ने गोली चला दी तो सवाल उठाने लगे, गोली क्यों चलाई, जिंदा क्यों नहीं पकड़ लिया। लेकिन अब जब अतीक पर गोली चलाई गई तो जानते हैं यही लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम ये पूछ रहा है कि हत्यारों पर पुलिस ने गोली क्यों नहीं चलाई, क्यों उसे जिंदा पकड़ लिया, एक भी गोली नहीं चली, बिना गोली चले ही पकड़ लिया गया। ये सवाल उठाए जा रहे हैं। सुन लीजिए,
पुलिस एक गोली क्यों नहीं चलाई?
मजा आ रहा है ना ये डबल स्टैंडर्ड देख करके। एक और आपको डबल स्टैंडर्ड दिखाता हूं केजरीवाल जी का, कि जब जांच नहीं हो रही थी, जब सीबीआई ईडी की जांच शुरू नहीं हुई थी, बहुत ही शुरुआती मामला था, तब केजरीवाल चीख चीख कर प्रधानमंत्री मोदी को गाली देते थे और ये सवाल पूछते थे कि जब जांच करवा ही नहीं सकते तो सीबीआई ईडी सबको बंद कर दो।
बंद कर दो सीबीआई, बंद कर दो एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट, बंद कर दो सारी जांच एजेंसियां, बंद कर दो एसीबी अगर तुमसे जांच नहीं होती तो।
और जानते हैं अब जब जांच हो रही है तो केजरीवाल फिर से मोदी को गाली दे रहे हैं और जानते हैं क्या सवाल पूछ रहे हैं कि जांच एजेंसियां जांच करने लगी, बाकी सारे काम छोड़ करके। सुनिए ना,
देश की जो जो भी सबसे बड़ी से बड़ी जांच एजेंसियां हैं वो अपना सारा काम धंधा छोड़ के इस शराब घोटाले की जांच में लगी हुई हैं।
अरे भैया करना क्या है, पहले कहते हो जांच करो और जब जांच करती एजेंसियां तो कहते हो कि जांच करने लगी, क्या करें।
धोखा हो गया इस देश के साथ बहुत बड़ा।
अब मैं आपको एक तीसरा डबल स्टैंडर्ड दिखाता हूं और ये जो डबल स्टैंडर्ड है ना, ये बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar से जुड़ी हुई है। छपरा में जब जहरीली शराब पीने से सत्तर लोगों की मौत हो गई थी, आप शायद भूल गए होंगे, तो ये जनाब कह रहे थे नीतीश जी चीख चीख कर कि हम मुआवजा नहीं देंगे और कभी नहीं देंगे। सुन लीजिए।
दारू पी के मर जाएगा तो उसको हम लोग कंपनसेशन देंगे, सवाल ही नहीं पैदा होता, ये कभी मत सोचिएगा।
लेकिन अब जब मोतिहारी में जहरीली शराब पीने से लोगों की मौत हो रही है और आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं, तो जनाब ने अचानक से मुआवजे का ऐलान कर दिया। बड़ा घुमा फिरा कर किया है, सुन लीजिए।
सरकार की तरफ से उसके परिवार को हम सोच लिए कि हम चार लाख रुपया उसको हम मदद करें।
लेकिन जहरीली शराब के मामले में Nitish kumar फिर से पलटू राम क्यों बन गए? मन में तो सवाल उठता है ना। तो उसे समझने के लिए आपको एक और डबल स्टैंडर्ड दिखाता हूं। बिहार से बाहर एक दूसरे राज्य में जो बिहार से भी बड़ा है, वहां एक माफिया डॉन मारा जाता है तो Nitish kumar को सब कुछ पता है, एकदम ए टू जेड पता है, परेशान हुए जा रहे हैं। आप सुनिए ना,
किसी को इस तरह से रास्ते में मार दे तो क्या लगता है पुलिस को तो इतना नहीं चाहिए।
पुलिस अभिरक्षा में, पुलिस अभिरक्षा में।
अब आप जानते हैं हम लोग नहीं करवाते हैं, कोई भी जो जाता है जा करके जो है जेल में और उसको भेजा जाता है कहीं कोर्ट में या कहीं भी, तो देखता नहीं है, रहता नहीं है उसके सुरक्षा के लिए। ये तो रहना ही चाहिए। ये तो बड़ा तो बड़ा दुखद।
देख रहे हैं ना, सब पता है यूपी में क्या हो रहा है। लेकिन जब बिहार में जहरीली शराब से लोग मर जाते थे तो नीतीश बाबू क्या कहते थे, आप भूल गए हो तो याद दिलाता हूं, सुन लीजिए। और इतना ही नहीं दोस्तों, बिहार में अगर कानून व्यवस्था की कोई परेशानी पैदा होती थी, कानून मंत्री गायब हो जाता था, तो कहते थे पता ही नहीं है। सुन लीजिए,
नहीं नहीं, हमको नहीं पता, इसके बारे में जानकारी हमको भी नहीं।
देख रहे हैं ना। लेकिन नीतीश बाबू को यूपी की सारी घटनाएं पता है। तो ऐसे में असली सवाल यह है दोस्तों कि जिस समय यूपी में एक माफिया डॉन के मर जाने से ये लेफ्ट लिबरल गैंग छाती पीट पीट कर रो रहा है, उसी लेफ्ट लिबरल गैंग को बिहार में तीस से अधिक गरीबों के मर जाने पर भी दुख क्यों नहीं होता है? आज के इस वीडियो में इसी को डिकोड करूंगा। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल अतीक से जुड़ी हुई दो खबर आपको देता हूं। एक अतीक के शुरुआत से, मतलब जब अतीक पैदा हुआ, क्राइम की दुनिया की बात कह रहा हूं, उसके जन्म की बात नहीं कह रहा, जब क्राइम की दुनिया में पहली बार कदम रखा तो उसे किसे, किसने पाला पोसा, वो कांग्रेसी थे, ये बताऊंगा। और आज जब उसका अंत हो गया है तो उसमें कितने सारे राज उलझ कर रह गए हैं, उन राज के पीछे कौन छिपा है, तो ये दो कहानी आपके सामने रखता हूं। और अतीक की शुरुआत कैसे हुई दोस्तों, किसने इस बीज को रोपने का काम किया, इस मामले में आपको शेखर गुप्ता का एक आर्टिकल देखना पड़ेगा। मैंने देखा, उसका कुछ हिस्सा आपको दिखाता हूं। इसमें उन्होंने अतीक के साम्राज्य के शुरू होने की कहानी बयान की है और ये बताया है कि इसमें Congress का कितना बड़ा योगदान है। इस आर्टिकल का एक हिस्सा देखिए।
By this time Atiq Ahmed had wrested a lot of space from Chand Baba. Going back to 1986, Atiq Ahmed was arrested for the first time when Veer Bahadur Singh was the Congress Chief Minister of Uttar Pradesh. 1986 में Atiq Ahmad पहली बार गिरफ्तार हुआ। उस समय uttar pradesh के मुख्यमंत्री एक कांग्रेसी वीर बहादुर सिंह थे। He went after Atiq and was going to finish him at that point. और वो उसे किसी भी कीमत पर खत्म कर देना चाहते थे, वीर बहादुर सिंह जो कांग्रेसी मुख्यमंत्री हैं। But it looks like there was intervention from the Congress party at higher levels and Veer Bahadur Singh was asked to release Atiq Ahmed. That's what happened. मतलब जान रहे हैं, 1986 में जब Atiq Ahmad पहली बार गिरफ्तार हुआ तो उस समय Congress के मुख्यमंत्री इसे समाप्त कर देना चाहते थे। उन्हें पता चल गया कि एक बहुत बड़ी बीमारी जन्म ले रही है। लेकिन उस समय आप इस शब्द को गौर कीजिए, intervention from the Congress party at higher levels, मतलब हायर लेवल से किसी ने हस्तक्षेप किया और मुख्यमंत्री को कहा कि इसको छोड़ दो, और उसे छोड़ दिया गया। ये शुरुआती दुनिया है और इस कहानी को इंडिया टुडे ने भी प्रकाशित किया है। बहुत पुराना आर्टिकल है, इसमें भी आप देखिए, one of them in fact had earlier been taken into police custody but had to be released when a Congress I MLA intervened. अब इस संदर्भ में मैंने और भी देखा, सुरेश नखुआ जी ने 4 ट्वीट किए, ऊपर के 2 ट्वीट तो 2 आर्टिकल हैं, अब देख लीजिए। और तीसरे ट्वीट में बता रहे हैं कि उस समय अतीक के इलाके यानी प्रयागराज से Congress विधायक थे सतीश चंद्र जायसवाल। आप ये देखिए, इन्होंने पूरा डिटेल निकाला हुआ है। और चौथे ट्वीट में बता रहे हैं कि देश में Congress की सबसे ऊपरी कड़ी कौन सी थी, और उसमें खुद देश के प्रधानमंत्री, Congress का राज चल रहा था, राजीव गांधी थे। अब किसी मुख्यमंत्री को कौन दबाव डाल सकता है, ये सवाल सोचने की बात है। तो उन्होंने ये निकाला कि कौन उस समय विधायक था, कौन प्रधानमंत्री था। तो प्रधानमंत्री तो सबसे बड़ा आदमी होता है। तो सवाल ये उठ रहा है दोस्तों कि जब पहली बार अतीक को गिरफ्तार किया गया तो उन्हें जेल से छुड़ाने के लिए Congress की किस अथॉरिटी ने काम किया। और राजीव गांधी सरकार के दौरान ही शाहबानो का केस हुआ था, जब सुप्रीम कोर्ट का पूरा मामला पलट दिया गया था। और मैं आपको एक और बात दिखा चुका हूं दोस्तों कि ये वही Atiq Ahmad था जिसने एक समय में गांधी परिवार की करीबी वीरा गांधी की संपत्ति पर कब्जा कर लिया था। बाद में सोनिया गांधी को पता चला तो उन्होंने फोन किया और पहली बार ऐसा हुआ जब Atiq Ahmad ने किसी संपत्ति को छोड़ दिया जिस पर उसने कब्जा किया था। यानी अतीक को खड़ा करने वाला कोई और नहीं, कांग्रेसी ही था। कोई ना कोई कांग्रेसी था जो जिसने उसके लिए काम किया, इस बीज का रोपण किया और उसे पालने पोसने का काम समाजवादी पार्टी ने किया, जिसने सांसद बनाया, विधायक बनाया। और रामगोपाल यादव का ये बयान तो आपने सुना होगा, आप एक बार की छोटा सा बयान सुन लीजिए।
पांच बार का एमएलए, एक बार का एमपी और भाई भी दो बार का एमएलए, उनको पुलिस की अभिरक्षा में मार दिया जाए, ये क्या है?
लेकिन अब जब Atiq Ahmad की हत्या हो चुकी है तो जिन परिस्थितियों में उसकी हत्या हुई उसने भी कई गहरे राज छोड़ दिए हैं। क्योंकि याद रखिए, जिन परिस्थितियों में जिस तरीके से हत्या हुई, हत्यारों ने सरेंडर किया और उसके बाद जो कहानी सामने आई वो उतनी सहज नहीं है जितनी सहजता के साथ उसे बता दिया गया। और मुझे तो इस बात की खुशी है दोस्तों कि जो बात मैंने आपको पहले बताई, जिन संदेहों को आपके सामने खड़ा किया, वो बाद में बाकी मेन स्ट्रीम चैनल भी दिखाने लगे। ये बड़ी बात है। लेकिन आगे बढ़िए, हत्या को लेकर अशरफ ने एक बड़ा खुलासा किया था और आज नहीं किया था, हत्या के काफी दिन पहले कर दिया था और बताया था कि उसकी हत्या की जा सकती है और उसे हत्यारे का नाम पता था क्योंकि उसे धमकी दी गई थी, ऐसा उसने दावा किया था दोस्तों, जो आप रिपोर्ट में देख सकते हैं। और उससे भी बड़ी बात कि Atiq Ahmad और अशरफ को मुख्यमंत्री yogi adityanath पर पूरा भरोसा था, क्योंकि उसने इस बात को समझ लिया था, उसने सत्य को महसूस कर लिया था कि वो गुनाह की दुनिया में इतना डुबकी लगा चुका है कि उसे उसका जो प्रायश्चित है ना करना पड़ेगा, उसे, उसे भुगतना पड़ेगा, यहीं पर भुगतना पड़ेगा। और इसीलिए खुलकर उसने ये बात बताई कि वो तो मिट्टी में मिल चुका है। ये तो सबने सुना ना। अब इतना बड़ा माफिया डॉन ये कहे कि मैं मिट्टी में मिल चुका हूं, तो ये कोई आसान नहीं है। ये इस देश के तमाम माफिया, तमाम डॉन के लिए एक बहुत बड़ा संदेश है जो खुद Atiq Ahmad दे रहे थे। लेकिन इससे आगे बढ़िए, अतीक और अशरफ को yogi की कानून व्यवस्था पर पूरा भरोसा था, इसलिए उसने जब ये बताया कि वो ऐसा इंतजाम कर चुका है कि अगर उसकी हत्या की गई तो एक बंद लिफाफा है जो तीन लोगों तक पहुंचेगा, उसमें उन्होंने सिर्फ एक राजनेता का नाम लिया, yogi adityanath. उसे इतना भरोसा था। और जो दो नाम लिए वो कौन थे? भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और प्रयागराज हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस, यानी सिर्फ एक नेता। आप ये पहले उनका बयान सुन लीजिए।
चीफ जस्टिस को और इलाहाबाद के चीफ जस्टिस को और माननीय मुख्यमंत्री को मेरा बंद लिफाफा पहुंच जाएगा अगर मेरी हत्या होती है।
यानी आज जो लोग भी yogi सरकार पर सवाल खड़े कर रहे हैं, yogi मोदी को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं, क्योंकि कहानी कुछ और इशारा कर रही है, कहानी वैसी नहीं है जैसा दिख रही है। एक तो ये भी मैं आपको रिपोर्ट दिखाना चाहूंगा, आप देखिए, शाइस्ता परवीन की एक ऐसी चिट्ठी वायरल हो रही है जिसमें वो बता रही है कि Atiq Ahmad ने yogi adityanath की तारीफ की थी। आप ये रिपोर्ट में देख सकते हैं, आप देख लीजिए बड़े ध्यान से। वैसे दोस्तों ये जानना बहुत जरूरी है कि पुलिस कस्टडी में मारा जाने वाला अतीक और अशरफ कोई पहला व्यक्ति नहीं था, बल्कि ये तो पूरा इतिहास है। आप देख लीजिए। और uttar pradesh में पुलिस कस्टडी में जो हत्याओं का एक, अ, इतिहास है, आप इस रिपोर्ट से समझ सकते हैं। लेकिन इतना साफ हो गया कि किसी ने भारत के सेक्युलरिज्म को दागदार बनाने की कोशिश की है, yogi मोदी सरकार को बदनाम करने की बड़ी साजिश रची है। और इसीलिए जो लोग, जो आतंकी है ना उसामा बिन लादेन, उन्हें ओसामा जी कहते थे।
ये ओसामा जी जो है, ओसामा जी जो है।
जो लोग मसूद अजहर जैसे आतंकी को मसूद जी कहते थे,
मसूद अजहर जी के साथ बैठकर।
उन, उन लोगों के लिए दोस्तों जो गुनाह की दुनिया के बेताज बादशाह हैं, Atiq Ahmad, वो अतीक जी बन गया। आप सुन लीजिए।
तो ये अतीक जी, तो ये अतीक जी।
और ये वही डबल स्टैंडर्ड है जो आज भी देखने को मिला। और मैं आपको एक उदाहरण के जरिए, जरिए ये भी समझा देता हूं कि rahul gandhi ने एक ट्वीट किया और उसमें जो हैशटैग लगाया ना, वो क्या है? जितनी आबादी उतना हक। S C, S T, OBC का नाम लेकर ये कह रहे हैं कि जिसकी जितनी आबादी है उतना हक मिलना चाहिए, और इसीलिए नई मांग कर रहे हैं। लेकिन हकीकत ये नहीं है। हकीकत तो सेक्युलरिज्म वाला रोग है, क्योंकि जब इन्हीं की सरकार बनी, यूपीए की सरकार बनी, तो आपको याद होना चाहिए इनके प्रधानमंत्री ने क्या कहा था कि भारत के संसाधनों पर पहला हक इस देश के मुसलमानों का है। आप देख लीजिए, Muslims have must have first claim on resources. तो कुल मिलाकर दोस्तों, Atiq Ahmad के मामले ने जो इस देश का विपक्ष है ना, उसके डबल स्टैंडर्ड को, उसके खोखलेपन को उजागर कर दिया है। जैसे जैसे ये मामला आगे बढ़ रहा है, वैसे वैसे जो इन लोगों की हताशा है, निराशा है, दोहरापन है, वो साफ-साफ दिख रहा है। एक तो बड़ी बात क्या हुई जो आपने भी ऑब्जर्व किया होगा, इस कांड के बाद जितनी विपक्षी पार्टियां हैं जो नौटंकी ड्रामे करती है ना, अब जैसे केजरीवाल जी विधानसभा में पहुंच करके उन्होंने उल्टी सीधी कहानियां सुनाई, जांच हुई, 9 घंटे से अधिक पूछताछ हुई, किसी ने दिखाया ही नहीं। इधर नीतीश बाबू दिल्ली में रहे कई दिनों तक, कुछ नहीं दिखाया गया। rahul gandhi कर्नाटक में क्या-क्या कर रहे हैं किसी ने नहीं दिखाया, सब तो अतीक में लगे हैं। तो अतीक तो इनके लिए बहुत बड़ा मसाला है ना, क्योंकि यहीं से इनकी तुष्टीकरण की नीति सधती है। और इसीलिए मैंने एक चीज आपको दिखाया नहीं कि ये जो इनका बेटा है, अतीक का बेटा असद, तो उसके एनकाउंटर पर उसे 19 साल का बच्चा बता रहे थे ये कपिल सिब्बल। लेकिन जो, जो हत्यारे थे जिन्होंने Atiq Ahmad की हत्या की, उसकी उम्र कितनी थी? वो भी तो 19 साल से लेकर के 22-23 साल के बीच थे। तो उन पर तो कुछ नहीं फूटा, उन पर तो उल्टा इल्जाम लगाने लगे। तो कुल मिलाकर दोस्तों आप देखते चले जाइए, आने वाले समय में आपको बहुत सारी कहानियां, नौटंकी, ड्रामे देखने को मिलेंगे। लेकिन यकीन मानिए कुछ न कुछ बहुत ही गंभीर परिणाम आपको देखने का को मिलेगा। और बहुत सारे बड़े नेता अगर इस कहानियों की जद में आते चले जाएं तो आप आश्चर्य मत कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।